Good evening all of you. बच्चों, मैं आपको आज हिंदी का सेकंड व्याकरण और व्याख्या का फर्स्ट चैप्टर भाषा और उसका स्वरूप पढ़ाने जा रही हूँ। फर्स्ट चैप्टर है, नाम है लैंग्वेज एंड इट्स फॉर्म्स, भाषा और उसका स्वरूप। बच्चों, हमारे मन के भावों और विचारों को अभिव्यक्त करने के लिए भाषा एक समर्थ साधन है। अन्य प्राणियों के पास चिंतन मनन करने की भी शक्ति नहीं है। अतएव भाव तथा विचारों की अभिव्यक्ति का प्रमुख साधन भाषा भी उनके पास नहीं है। गूंगे बहरे लोग अपने विचारों को संकेतों से प्रकट करते हैं, किंतु सांकेतिक भाषा से समाज का काम नहीं चल सकता है। पशु पक्षियों की बोली भी समझी नहीं जा सकती। स्पष्ट है कि मानव की भाषा से उसके समस्त विचार सहज रूप में प्रकट हो जाते हैं, इसलिए मनुष्य की भाषा व्यक्त कही जा सकती है। भाषा ध्वनि के माध्यम से प्रकट की जाती है। ध्वनियाँ दो प्रकार की होती हैं। अव्यक्त ध्वनि जैसे घंटी की टन-टन, ढोल की ढमढम, चिड़िया की चींची, यंत्र की घर घर आदि। व्यक्त ध्वनि जैसे ये क्या है? अव्यक्त ध्वनि, अव्यक्त ध्वनि जैसे अ क घ ह आ जा अब कब कमल आदि। बच्चों, भाषा अपने मन के भावों और विचारों को दूसरे तक पहुंचाने और दूसरे के मन के भावों और विचारों को पढ़कर या सुनकर समझने का माध्यम है। उस माध्यम को ही हम भाषा कहते हैं, जिस माध्यम से हम दूसरे के भाव को समझ पाते हैं और अपने मन के भाव को दूसरे को बता पाते हैं, वो हम भाषा के माध्यम से ही करते हैं। भाषा का निर्माण व्यक्त ध्वनियों से ही होता है। जैसे उन ध्वनियों के निश्चित संकेत लिखित भाषा का रूप ग्रहण करते हैं। लिखित भाषा को बोलते समय फिर वे ही ध्वनियाँ व्यक्त होती हैं जिनके लिए निश्चित संकेतों का प्रयोग हुआ है। बच्चों, जैसे कि हम कोई भी ध्वनि निकालते हैं, कोई भी ध्वनि निकालते हैं, टन टन ढम ढम, चिड़िया की आवाज़ की का नकल करते हैं, कुछ भी निकालते हैं, वो ध्वनि है। लेकिन ध्वनि को अगर भाषा का रूप देना है तो हमें उसको वर्णों में व्यक्त करना होगा, वो व्यक्त भाषा का प्रयोग करना होगा, तब व्यक्त ध्वनि का प्रयोग करना होगा, तब वो क्या हो जाएगा, एक भाषा का रूप हो जाएगा। भाषा का एक एक ऐसा समर्थ माध्यम है जिससे हम अपने भाव एवं विचार दूसरों के समक्ष प्रकट करते हैं और दूसरे के भाव और विचारों को जान सकते हैं।
बच्चों, विश्व में प्रत्येक प्रकार के क्रियाकलाप की जानकारी परस्पर बातचीत से ही होती है और भाषा की बातचीत का मूल आधार है। अतः घर हो या बाहर, हम भाषा के माध्यम से ही सभी कार्य संपन्न करते हैं। बच्चों, अगर हम भाषा का प्रयोग नहीं करते, अगर हमारे पास भाषा ना होती तो हम किसी भी कार्य में सफल नहीं होते। भाषा सदैव परिवर्तनशील रही है, उसके प्राय परिवर्तन होते रहते हैं जिसका बोध हमें होता ही नहीं है। ऐसे परिवर्तनों के कारण नई नई भाषाएँ अस्तित्व में आई हैं। इसके अतिरिक्त भाषा पर स्थान, जलवायु और सभ्यता का भी प्रभाव अनिवार्य रूप से पड़ता है। जलवायु में परिवर्तन के कारण ही लोगों के उच्चारण में भिन्नता आ जाती है। जैसे कि बच्चों, ठंडी आई तो लोग कपकपी आवाज़ निकालते हैं। उसमें प्राय पठित और अपठित नागरिक तथा ग्रामीण की भाषा में अंतर आ जाता है। जैसे भाषा के बिगड़ने से नई नई बोलियाँ बन जाती हैं। अपभ्रंश भाषा भी होती है। बच्चों, अगर हम किसी भी को अशुद्ध बोलते हैं वो भी भाषा ही है। भाव एवं विचार दूसरों के समक्ष प्रकट करते हैं और दूसरे के भाव और विचारों को जान सकते हैं। बच्चों, विश्व में प्रत्येक प्रकार के क्रियाकलाप की जानकारी परस्पर बातचीत से ही होती है और भाषा की बातचीत का मूल आधार है। अतः घर हो या बाहर, हम भाषा के माध्यम से ही सभी कार्य संपन्न करते हैं। बच्चों, अगर हम भाषा का प्रयोग नहीं करते, अगर हमारे पास भाषा ना होती तो हम किसी भी कार्य में सफल नहीं होते। भाषा सदैव परिवर्तनशील रही है, उसके प्राय परिवर्तन होते रहते हैं जिसका बोध हमें होता ही नहीं है। ऐसे परिवर्तनों के कारण नई नई भाषाएँ अस्तित्व में आई हैं। इसके अतिरिक्त भाषा पर स्थान, जलवायु और सभ्यता का भी प्रभाव अनिवार्य रूप से पड़ता है। जलवायु में परिवर्तन के कारण ही लोगों के उच्चारण में भिन्नता आ जाती है। जैसे कि बच्चों, ठंडी आई तो लोग कपकपी आवाज़ निकालते हैं। उसमें प्राय पठित और अपठित नागरिक तथा ग्रामीण की भाषा में अंतर आ जाता है। जैसे भाषा के बिगड़ने से नई नई बोलियाँ बन जाती हैं। अपभ्रंश भाषा भी होती है। बच्चों, अगर हम किसी भी को अशुद्ध बोलते हैं वो भी भाषा ही है। बात एक वाक्य का रूप धारण कर लेती है। प्रत्येक वाक्य में कितने ही शब्दों का संयोग होता है।
इन उन सभी शब्दों की सार्थक ध्वनियाँ हैं जिनका योग कई मूल ध्वनियों से हुआ है। मूल ध्वनि क्या होती है बेटा? जैसे वर्ण। वर्ण हम पहले ध्वनि निकालते हैं, ध्वनि से ही वर्ण बनते हैं। वर्ण क्या है? वर्णों के मेल से ही शब्द बनते हैं और शब्दों के मेल से ही वाक्य बनते हैं। तभी हम अपनी बात दूसरे तक पहुंचा पाते हैं। जब हम उपस्थित लोगों पर अपने विचार प्रकट करते हैं तथा बहुधा कथित भाषा काम में लाते हैं, किंतु हम अपने भावों या विचारों को स्थायित्व प्रदान करना चाहते हैं ताकि भविष्य में हमारे भाव या विचार मूल रूप में प्रस्तुत किए जा सकें। इसके लिए हम लिखित भाषा का प्रयोग करते हैं। बच्चों, आपने भाषण सुना होगा तो वो क्या है? मौखिक भाषा का उदाहरण है। जैसे हम आपको पढ़ा रहे हैं तो ये भी मौखिक भाषा का उदाहरण है। लेकिन अगर हम आपको लिखकर बताएँगे क्वेश्चन आंसर या बोर्ड पे, तो वो लिखित भाषा होगा। लिखित भाषा, जैसे बच्चों भाषा कई प्रकार की होती हैं। भाषा तीन प्रकार की होती है, मौखिक भाषा, लिखित भाषा और सांकेतिक भाषा। मौखिक भाषा जो हम बोलकर बोलते हैं और दूसरा सुनकर उसको समझता है, वो मौखिक भाषा कहलाती है। लेकिन अगर हम भविष्य में हमारे भाव, इसका मतलब है बच्चे, भविष्य में हमारे भाव या विचार मूल रूप में प्रस्तुत किए जा सके, इसके लिए हम लिखित भाषा का प्रयोग करते हैं। जैसे कि हम आपको क्वेश्चन आंसर लिखवा रहे हैं, वो लिखित भाषा है, लिख के ही हम आपको बता रहे हैं और आप उसको पढ़कर समझ रहे हैं, तो वो लिखित भाषा का प्रयोग वहाँ हो रहा है। जैसे गूँगे बहरे होते हैं, ट्रैफिक पुलिस होती, वो सांकेतिक भाषा का प्रयोग करती, वहाँ वो क्या है, सांकेतिक भाषा है। लिखित भाषा में शब्द की एक एक मूल ध्वनि को पहचानने के लिए एक एक चिन्ह निश्चित की कर लिया जाता है, जो वर्ण कहलाता है। निष्कर्ष यह है बच्चों की भाषा वहीं संपन्न होती है जिसके पास भाषा अभिव्यक्ति हेतु पूर्ण शब्द भंडार है। भाषा का स्वरूप क्या है? भाषा साधारण रूप से भाषा के तीन स्वरूप माने गए हैं, बोली, विभाषा, भाषा। बोली क्या है बच्चों? बोली एक स्थानीय भाषा है, ये बहुत सीमित क्षेत्र में बोली जाती है, इसका दायरा बहुत ही सीमित होता है, संकुचित होता है। बोली से हमारा अभिप्राय स्थानीय बोली से है जो बिल्कुल भी साहित्यिक नहीं होती और बोलने वाले के मुख में ही रहती है। इसका क्षेत्र बहुत ही छोटा होता है, जैसे कि मैंने बताया इसका क्षेत्र बहुत ही सीमित होता है। अब क्या है बच्चों, विभाषा क्या है? विभाषा का क्षेत्र बोली से विस्तृत होता है। ये क्या है? विभाषा बोली से विस्तृत होता है। एक प्रांत या उपप्रांत की बोलचाल तथा साहित्यिक रचना की भाषा को विभाषा कहा जाता है।
हिंदी के कई विद्वान विभाषा को उपभाषा, बोली या प्रांतीय भाषा का नाम भी देते हैं। जैसे बच्चों, एक प्रांत से दूसरे प्रांत की बोली में अंतर आ जाता है, उस अंतर को हम विभाषा कहते हैं। वो उपभाषा भी होती है, उसको हम उपभाषा का भी नाम देते हैं। हमारे जो विद्वान हैं उसको उपभाषा या विभाषा कहते हैं। अब आता है भाषा। भाषा क्या है? कई विभाषाओं के व्यवहार एक शिष्ट विभाषा का ही राष्ट्रीय भाषा कहलाती है। जो एक हमारे राज्य को, जो राष्ट्र को ने जिस भाषा को मान्यता प्राप्त किया है वो ही भाषा है। हिंदी एक प्रिय एवं मधुर भाषा है। इसका क्षेत्र विशाल है, बहुत बड़ा है। हिंदी हमारे देश में बहुतायत ही बोली जाने वाली भाषा है। यह समस्त देश में विभिन्न स्तरों पर, विभिन्न रूपों में तथा विभिन्न उद्देश्यों से पढ़ाई जाती है। वह राष्ट्रभाषा के रूप में भी सुशोभित है। भाषा क्या है बच्चों? हिंदी क्या है? हमारी राष्ट्रभाषा है। उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा, बिहार और दिल्ली हिंदी के गढ़ हैं। आ हिंदी क्षेत्रों में भी इसे विशेष सम्मान मिल रहा है। हिंदी सरल व जीवित भाषा है। यह देश के अधिकांश प्रदेशों में प्राथमिक व माध्यमिक विद्यालयों में अनिवार्य भाषा के रूप में पढ़ाई जाती है। प्राथमिक स्तर पर हिंदी सभी प्रदेशों में मातृभाषा के रूप में, क्षेत्रीय भाषा के रूप में और प्रदेश की राजभाषा के रूप में पढ़ाई जाती है। बच्चों, हिंदी क्या है? हमारी मातृभाषा, राजभाषा और राष्ट्रभाषा है। अब बता रहे हैं बच्चों आपको लिपि क्या होती है। बच्चों, अब हम आपको बताएँगे लिपि क्या होती है। लिखने के ढंग को लिपि कहते हैं। बच्चों, लिखने के ढंग को, लिखने के तरीके को ही हम एक सरल भाषा में लिपि कहते हैं। एक लिखित भाषा के लिए जितने भी संकेत निश्चित किए गए हों उन सबके समूह को लिपि कहते हैं। लिपि शब्द का मूल अर्थ लीपना, पोतना है। संभव है विशेष प्रकार से लीपने, चित्रित करने या लिखने के कारण संकेतों के समूह का नाम लिपि पड़ गया है। अपनी अपनी भाषा की अपनी अपनी लिपि होती है बच्चों। मतलब जो हिंदी की लिपि जैसे देवनागरी है, लिखने का ढंग हम देवनागरी के ढंग से करते हैं, देवनागरी लिपि में कहते हैं।
लिपि की परिभाषा क्या है? भाषा की मूल ध्वनियों को लिखकर प्रकट करने के लिए निश्चित किए गए चिन्हों या संकेतों को लिपि कहते हैं। भाषा को लिखने के लिए बेटा कोई निश्चित चिन्ह या संकेत होता है, उस संकेत को, उस चिन्ह को ही हम लिपि कहते हैं। वास्तव में बोली लिपि के बिना भी रह सकती है। जो बोली होती है बेटा, वो ये नहीं कि ये क्योंकि ये स्थानीय लैंग्वेज होती है, स्थानीय स्थानीय भाषा होती है, इसलिए इसमें लिपि नहीं होती है। ये स्थानीय बोली क्या होती है? ये मौखिक भाषा ही होती है, लिखित भाषा नहीं होती है। स्थानीय बोली में जो है हम सिर्फ मौखिक भाषा का ही अधिकांशतः प्रयोग करते हैं, लिखित भाषा हम नहीं प्रयोग करते हैं। आदिम जातियों की कई बोलियां केवल मौखिक रूप से ही प्रयोग में आती हैं। भारत में ही एक सौ, दो सौ इक्यासी बोलियां हैं जो केवल बोली ही जाती हैं, वो लिखित रूप में व्यवहार में नहीं आती। संसार के सभी देशों में कई कई कथित या मौखिक भाषाएं मिलकर अपना एक शिष्ट रूप बना लेती हैं। इस प्रकार का की शिष्ट भाषा अपना लिखित रूप अवश्य रखती है और उसकी अपनी कोई निश्चित लिपि अवश्य होती है। संसार में अनेक भाषाएं हैं और उनकी अपनी अपनी अनेक विशेष लिपियां हैं। हिंदी भाषा की लिपि का नाम देवनागरी है। जैसे बच्चों, हिंदी हम किसमें लिखते हैं? देवनागरी लिपि में। संस्कृत किसमें लिखते हैं? हम देवनागरी लिपि में लिखते हैं। पंजाबी किसमें लिखते हैं? हम गुरुमुखी में लिखते हैं। अंग्रेजी किसमें लिखते हैं? रोमन लिपि में लिखते हैं। और हम उर्दू किसमें लिखते हैं? फारसी लिपि में लिखते हैं। इसका जन्म भारत की प्राचीनतम ब्राह्मी लिपि से हुआ कहा जाता है कि नागर ब्राह्मणों, चतुर नागरिकों अथवा सभ्य मनुष्यों द्वारा, सभ्य मनुष्य मतलब पढ़े लिखे मनुष्यों द्वारा व्यवहार में लाए जाने के कारण इस लिपि का नाम देवनागरी पड़ा। संस्कृत संस्कृत, हिंदी तथा मराठी देवनागरी लिपि में लिखी जाती है। गुजराती, पंजाबी, उड़िया, बंगाली की अपनी अपनी स्वतंत्र लिपियां हैं जो देवनागरी से ही विकसित हुई मानी जाती हैं। तमिल, कन्नड़, तेलुगु और मलयालम दक्षिणी भारत की भाषाएं हैं। इनकी अपनी अपनी लिपियां हैं। के रूप में, क्षेत्रीय भाषा के रूप में और प्रदेश की राजभाषा के रूप में पढ़ाई जाती है। बच्चों, हिंदी क्या है? हमारी मातृभाषा, राजभाषा और राष्ट्रभाषा है। अब बता रहे हैं बच्चों आपको लिपि क्या होती है।
बच्चों, अब हम आपको बताएँगे लिपि क्या होती है। लिखने के ढंग को लिपि कहते हैं। बच्चों, लिखने के ढंग को, लिखने के तरीके को ही हम एक सरल भाषा में लिपि कहते हैं। एक लिखित भाषा के लिए जितने भी संकेत निश्चित किए गए हों, उन सबके समूह को लिपि कहते हैं। लिपि शब्द का मूल अर्थ लीपना, पोतना है। संभव है विशेष प्रकार से लीपने, चित्रित करने या लिखने के कारण संकेतों के समूह का नाम लिपि पड़ गया है। अपनी अपनी भाषा की अपनी अपनी लिपि होती है बच्चों। मतलब जो हिंदी की लिपि जैसे देवनागरी है, लिखने का ढंग हम देवनागरी के ढंग से करते हैं, देवनागरी लिपि में कहते हैं। लिपि की परिभाषा क्या है? भाषा की मूल ध्वनियों को लिखकर प्रकट करने के लिए निश्चित किए गए चिन्हों या संकेतों को लिपि कहते हैं। भाषा को लिखने के लिए बेटा कोई निश्चित चिन्ह या संकेत होता है, उस संकेत को, उस चिन्ह को ही हम लिपि कहते हैं। वास्तव में बोली लिपि के बिना भी रह सकती है। जो बोली होती है बेटा, वो ये नहीं कि ये क्योंकि ये स्थानीय लैंग्वेज होती है, स्थानीय स्थानीय भाषा होती है, इसलिए इसमें लिपि नहीं होती है। ये स्थानीय बोली क्या होती है? ये मौखिक भाषा ही होती है, लिखित भाषा नहीं होती है। स्थानीय बोली में जो है हम सिर्फ मौखिक भाषा का ही अधिकांशतः प्रयोग करते हैं, लिखित भाषा हम नहीं प्रयोग करते हैं। आदिम जातियों की कई बोलियाँ केवल मौखिक रूप से ही प्रयोग में आती हैं। भारत में ही एक सौ, दो सौ इक्यासी बोलियाँ हैं जो केवल बोली ही जाती हैं, वो लिखित रूप में व्यवहार में नहीं आती। संसार के सभी देशों में कई कई कथित या मौखिक भाषाएँ मिलकर अपना एक शिष्ट रूप बना लेती हैं। इस प्रकार का की शिष्ट भाषा अपना लिखित रूप अवश्य रखती है और उसकी अपनी कोई निश्चित लिपि अवश्य होती है। संसार में अनेक भाषाएँ हैं और उनकी अपनी अपनी अनेक विशेष लिपियाँ हैं। हिंदी भाषा की लिपि का नाम देवनागरी। जैसे बच्चों, हिंदी हम किसमें लिखते हैं? देवनागरी लिपि में। संस्कृत किसमें लिखते हैं? हम देवनागरी लिपि में लिखते हैं। पंजाबी किसमें लिखते हैं? हम गुरुमुखी में लिखते हैं। अंग्रेजी किसमें लिखते हैं? रोमन लिपि में लिखते हैं। और हम उर्दू किसमें लिखते हैं? फारसी लिपि में लिखते हैं। इसका जन्म भारत की प्राचीनतम ब्राह्मी लिपि से हुआ कहा जाता है कि नागर ब्राह्मणों, चतुर नागरिकों अथवा सभ्य मनुष्यों द्वारा, सभ्य मनुष्य मतलब पढ़े लिखे मनुष्यों द्वारा व्यवहार में लाए जाने के कारण इस लिपि का नाम देवनागरी पड़ा। संस्कृत संस्कृत, हिंदी तथा मराठी देवनागरी लिपि में लिखी जाती है। गुजराती, पंजाबी, उड़िया, बंगाली की अपनी अपनी स्वतंत्र लिपियां हैं जो देवनागरी से ही विकसित हुई मानी जाती हैं। तमिल, कन्नड़, तेलुगु और मलयालम दक्षिणी भारत की भाषाएं हैं। इनकी अपनी अपनी लिपियां हैं। कश्मीरी आदि भाषाएं फारसी लिपि में लिखी जाती हैं। अंग्रेजी भाषा रोमन लिपि में लिखी जाती है। बच्चों, ये मैंने आपको फर्स्ट चैप्टर रीड कराया। अगर आपको जो भी ना समझ में आए तो ऑफिस से आप मेरा नंबर ले सकते हैं। आप व्हाट्सएप पे आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। जो भी प्रॉब्लम, जो भी ना समझ में आए उसको सॉल्व करवा सकते हैं। मैं कई बार, अगर आप लोग कई बार पूछोगे तो मैं कई बार भी बताने के लिए तैयार हूँ और मैं बताती रहूँगी। जो और बच्चों जो ना समझ में आए, पेंसिल लो रीड करते समय और उसको अंडरलाइन करते रहो। और अपने उत्तर पुस्तिका में जैसे कि भाषा की परिभाषा, भाषा के स्वरूप और लिपि, लिपि की परिभाषा आप अपनी उत्तर पुस्तिका में नोट करेंगे। नेक्स्ट क्लास में मैं सारी एक्सरसाइज आपको बताऊंगी और कराऊंगी। बच्चों, आप लोग घर पे पढ़िए, जिसके पास बुक ना हो आप बुक ले लीजिए ताकि आपके पढ़ाई में कोई अवरोध ना हो। Thank you बच्चों।